SDRMESCHOOL के सभी छात्रों को मेरा प्रणाम। आशा करती हूँ आप सभी अपने घरों में सकुशल मंगल होंगे। मैं आज बच्चों आठवीं कक्षा का पांचवा पाठ Mahatma Gandhi आज आपको समझाने वाली हूँ। आइए बच्चों, इस ये पाठ शुरू करने से पहले हम इस पाठ के नए शब्द यानी कि शब्दार्थ की ओर ध्यान देते हैं। शब्दार्थ को पहले हम देख लेते हैं, पढ़ लेते हैं बच्चों। इस पाठ का पहला शब्द है आज़ाद। शब्दार्थ का पहला शब्द है, देखो बच्चों, आज़ाद, स्वतंत्र, शर्मीला, लज्जाशील, सताना, तंग करना, झूठ, असत्य, निरीक्षण, जांच। हम इसको अंग्रेजी में इंस्पेक्शन भी कह सकते हैं बच्चों। हिज्जे वर्तनी, हिज्जे यानी स्पेलिंग, इशारा, संकेत, ठीक, सही, बुद्धू, मूर्ख, संकट, कष्ट, कर्ज, ऋण, सोना, स्वर्ण, माफी, क्षमा, हिम्मत, धैर्य, सजा, दंड, आदत, अभ्यास, आंसू, अश्रु। ये थे इस पाठ के शब्दार्थ। अब हम इस पाठ की ओर बढ़ते हैं और इस पाठ के सारांश यानी इस पाठ का उद्देश्य क्या है, इस पाठ से बच्चों को यानी आपको क्या प्रेरणा मिलती है, क्या सीख मिलती है। तो आइए बच्चों, बच्चे Mahatma Gandhi के स्वभाव के बारे में जानते हैं। बच्चों, आप Mahatma Gandhi जी के स्वभाव के बारे में तो जानते ही होंगे। सत्य, अहिंसा, धर्म के दृढ़ निश्चय करने की प्रेरणा पाते हैं हम। देखो बच्चों, मैं ये पाठ शुरू करने से पहले आपको Mahatma Gandhi जी के बारे में बोलना चाहती हूँ। आपको तो पता है Mahatma Gandhi जी हमारे देश के लिए क्या कुछ बलिदान किए हैं। कि Mahatma Gandhi सत्य और अहिंसा के पुजारी पुजारी थे और Mahatma Gandhi Mahatma Gandhi के नक्शे कदम पर चलकर ही इस देश इस देश आज़ाद, इस देश हमारा यानी कि हमारा देश आज़ादी प्राप्त की थी, इस देश ने आज़ादी प्राप्त की थी। त्याग और तपस्या की मूर्ति थे। कौन है? Mahatma Gandhi जी। उन्होंने किसी को भी नहीं सताया और न ही झूठ बोले। उनकी फुल, उनके जीवन में ही Mahatma Gandhi जी कभी भी, कभी किसी से झूठ नहीं बोले और वो कभी भी सत्य के मार्ग पर ही चले और वे अहिंसा के पुजारी थे और उनके नक्शे कदम पर चलकर ही हमारे देश को आज़ादी मिली थी। तो इस पाठ का मेन उद्देश्य यही है बच्चों, हमको भी सत्य और ये कहानी भी उस, उसी पर निर्भर है कि हम कभी भी हम, हमें सत्य का ही मार्ग चुनना चाहिए। हम चाहे वो गलत हो, हम हम गलत हो या सही हो, लेकिन हमको मार्ग सिर्फ सत्य का ही अपनाना चाहिए और धर्म की नीति अपनाना चाहिए। और इस पाठ का भी यही उद्देश्य है बच्चों, हमको इस पाठ से भी यही सीख मिलती है कि हम सत्य और धर्म के मार्ग पर ही चलना चाहिए। तो आइए बच्चों, इस पाठ की ओर बढ़ते हैं। Mahatma Gandhi महान पुरुष थे, ये तो सच है बच्चों। Mahatma Gandhi जी एक महान पुरुष थे। सारे देश ने उन्हें राष्ट्रपिता माना, सारे देश ने उन्हें राष्ट्रपिता माना, आज भी मानते हैं। सर Mahatma Gandhi जी की मूर्ति यहाँ पे नहीं है, वो अमर है, अमर है, उनकी कीर्ति अमर है, वो किए सो कर्म अमर है, क्योंकि आज उन्हीं के प्रयत्न से ही हमारा देश आज़ाद हुआ था। उन्हीं के प्रयत्न से ही भारत आज़ाद हुआ था। वे त्याग और तपस्या की मूर्ति थे। Mahatma Gandhi जी कैसे व्यक्ति थे, कैसे इंसान थे? त्याग यानी कि अपने देश के लिए अपने प्राणों प्राणों को त्याग दिए, तो त्याग और तपस्या की मूर्ति Mahatma Gandhi जी थे। धर्म उनके प्राण, धर्म उनके प्राण था और सत्य उनकी आत्मा। धर्म पर चलना तो उनका एक धर्म यानी कि उनका प्राण था और सत्य उनकी आत्मा थी।
बालक मोहनदास करमचंद गांधी शर्मीले स्वभाव के थे। Mahatma Gandhi जी का, Mahatma Gandhi जी का नाम है, पूर्ण नाम है बच्चों मोहनदास करमचंद गांधी। शर्मीले स्वभाव के थे वो, बहुत ही शर्मीले स्वभाव। शर्मीले स्वभाव मीन्स आपको पता है बच्चों। और ठीक समय पर स्कूल जाते और घंटी बजते ही घर चलते। Mahatma Gandhi जी ठीक वक्त पर स्कूल जाते और वो घंटी बजते ही अपने घर चले जाते। उन्हें काम से काम था। Mahatma Gandhi जी ऐसे थे अपने बचपन में, जब वो स्कूल जाते थे उस वो ऐसे कभी वो ये कहानी है बच्चों, उन जब वो Mahatma Gandhi जी स्कूल जाते थे उस टाइम का एक एक इससे चुन के लिया गया एक भाग है, ये एक कहानी है बच्चों, Mahatma Gandhi जी की है और ये सत्य घटना है बच्चों। Mahatma Gandhi जी क्या करते थे, वो थोड़े शर्मीले स्वभाव के थे और वो क्या करते थे, रोज़ सही वक्त पर, ठीक समय पर, समय वहाँ जो जो स्कूल का टाइमिंग था उसी उसी वक्त स्कूल को जाते और जब घंटी बजती अपने घर वापस लौट आते और वो इधर उधर नहीं घूमने जाते थे। और उन्हें काम से काम था, अपने पढ़ाई भला और अपना घर भला और अपना स्कूल भला, ऐसे थे वो। और कभी उन्होंने किसी को नहीं सताया। अक्सर स्कूलों में होता है बच्चों, किसी को कोई कुछ बोलता है, लड़ाई ऐसा बच्चों में होता है, लेकिन Mahatma Gandhi जी अपने क्लास में किसी को नहीं सताया और वे कभी झूठ भी नहीं बोले। एक दिन क्या हो गया, एक दिन की बात है बच्चों, एक दिन की बात है, शिक्षा विभाग के अधिकारी स्कूल के निरीक्षण के लिए आए। एक दिन क्या हो गया, शिक्षा विभाग के हाँ अधिकारी ने इंस्पेक्शन के लिए आते हैं ना स्कूल में, बीओ से, तो स्कूल इंस्पेक्शन के लिए स्कूल में आ गए थे। उन्होंने अंग्रेजी के पांच शब्द लिखवाए। वो जो इंस्पेक्शन को शिक्षा शिक्षा विभाग के जो अधिकारी आए थे, उन्होंने अंग्रेजी के पांच शब्द लिखवाए, तो उनमें एक शब्द था केटल, शब्द था एक केटल। तब Mahatma Gandhi ने इसके हिज्जे गलत लिखे।
शिक्षा विभाग के अधिकारी स्कूल स्कूल के निरीक्षण के लिए यानी कि इंस्पेक्शन के लिए आए थे। इन, उन्होंने अंग्रेजी के, इंग्लिश के, अंग्रेजी मीन्स पता है बच्चों आपको, अंग्रेजी के पांच शब्द लिखवाए। उनमें एक शब्द था केटल। तब बालक गांधी ने इसके हिज्जे हिज्जे यानी स्पेलिंग गलत लिखे थे। तब अध्यापक ने इशारे से समझाया कि दूसरे लड़के के हिज्जे देखकर ठीक कर लो। तब उनके स्कूल अध्यापक यानी स्कूल टीचर, उनके जो शिक्षक थे, उन्होंने बालक गांधी को इशारा किया कि दूसरे लड़के के हिज्जे देख कर, यानी कि आपके बाजू जो बैठा है वो उसका, वो लड़के का स्पेलिंग देखकर तुम अपने स्पेलिंग करेक्ट कर लो बोल के उनके शिक्षक उनको बोलते हैं। देखेंगे बालक क्या करता है। किंतु गांधी ने ऐसा नहीं किया। उनके शिक्षक उनको दूसरे लड़के का देख, दूसरे लड़के का देख के हिज्जे ठीक करने के लिए बोले, लेकिन Mahatma Gandhi जी ने ऐसा नहीं किया। हिज्जे की गलती के कारण मोहन को बुद्धू माना गया। जब ये स्पेलिंग मिस्टेक करके लिख रहे थे, जब मिस्टेक गलतियाँ कर रहे थे, तो उसी कारण से मोहन को बुद्धू यानी मूर्ख माना गया, किंतु उन्हें बुरा न लगा। उनके स्कूल में जब उनको बुद्धू माना गया तब उन्हें बुरा नहीं लगा। उन्हें इस बात की खुशी थी कि उन्होंने चोरी का रास्ता नहीं अपनाया। जब उनके शिक्षक दूसरे लड़के का हिज्जे देख के लिखो ऐसा बोलने के बावजूद भी जब नहीं लिखे तो उन, उनको मूर्ख बोला गया, फिर भी उनको बुरा नहीं लगा। उनको इस बात की खुशी थी कि उन्होंने चोरी का रास्ता नहीं अपनाया और उनकी सत्यप्रियता यहीं से शुरू हो गई। Mahatma Gandhi जी की सत्यप्रियता यहाँ से ही शुरू होती है, जिसने उन्हें आगे महात्मा बनाया। ये तो बात सही है बच्चों। देखो बच्चों, आज Mahatma Gandhi जी ने सत्य की, सत्य का मार्ग अपनाए और हमारे देश को आज़ादी हासिल करके दिए है नहीं। तो Mahatma Gandhi जी कभी भी गलत रास्ता नहीं अपनाया है ना बच्चों। अब हम श्रावण श्रावण पितृभक्ति नाटक पढ़कर उन्होंने निश्चय किया कि मुझे भी श्रवण कुमार जैसा बनना है। Mahatma Gandhi जी श्रवण पितृभक्ति नामक एक नाटक था, वो नाटक को पढ़कर उन्होंने निश्चय किया कि मुझे भी श्रावण कुमार, श्रावण कुमार मीन्स आपको पता है श्रावण कुमार कौन थे, उनकी कहानी भी आपको पता ही होगा बच्चों। और वो निश्चय यानी कि अपने मन में एक निश्चय बना लिए कि मुझे भी श्रावण कुमार के जैसा ही बनना चाहिए। हरिश्चंद्र नाटक देखकर उन्होंने सोचा कि हर एक को हरिश्चंद्र की तरह सकट सहकर भी, सकट यानी कि संकट सहकर भी सच्चाई का पालन करना चाहिए। बाद में उन्होंने श्रवण पितृभक्ति नाटक पढ़कर उन्होंने अपने अपने मन में, अपने दिल में निश्चय कर लिया कि वो श्रवण कुमार जैसा बनना, उन जैसा बनना चाहिए। उसके बाद सत्य हरिश्चंद्र राजा की आप स्टोरी सुने हो ना बच्चों। सत्य हरिश्चंद्र नाटक देखकर उन्होंने सोचा कि ये हर एक को हरिश्चंद्र जी की तरह है, यानी कि हर सत्य हरिश्चंद्र जी को कितना संकट था, तो वैसा उनके जैसा वो संकट सहकर भी सच्चाई का पालन करना चाहिए। चाहे हमको कष्ट रहने दो, संकट आने दो, अपने ऊपर संकट आने दो, खुशियाँ आने दो, जो भी आने दो, लेकिन हम सच्चाई का ही पालन करना चाहिए, हमें सच्चाई के मार्ग पर ही चलना चाहिए। उनका ये निश्चय दृढ़ हुआ, यानी कि वो दिल में, हाँ, दृढ़ यानी कि वो एक निश्चय ही कर लिए, समझो निश्चय ही कर लिए कि मैं उसी तरह सत्य हरिश्चंद्र जी के तरह ही कितने भी संकट आने दो, मेरे ऊपर कितने भी कष्ट आने दो, संकट आने दो, मैं सच्चाई का ही पालन करूँगा। बचपन के उस सत्य प्रेम ने ही आगे उन्हें सत्य तपस्वी बनाया। जो बचपन में Mahatma Gandhi जी सत्य के प्रेम को, जो सत्य के ऊपर उनका जो प्रेम था, उसी उसी से ही आज उन्हें सत्य तपस्वी बनाया गया, बन वो सत्य तपस्वी बन गए। और इसीलिए आज वो हमारे बीच में आज भी अमर है और हमारे देश हमारे देश को आज़ादी प्राप्त, आज हमारे देश को आज़ादी प्राप्त हुई है उनकी वजह से।
एक और घटना है, गांधी जी के भाई ने पच्चीस रुपया कर्ज लिया था। बचपन में Mahatma Gandhi जी के भाई ने पच्चीस रुपये कर्ज लिए थे। भाई के हाथ के सोने के कड़े से एक तोला सोना काट कर कर्ज चुकाया गया। Mahatma Gandhi जी ने अपने भाई ने कर्ज किए थे, अपने भाई उस उनके भाई Mahatma Gandhi जी के भाई कर्ज किए थे, तो इन्होंने पच्चीस रुपये कर्ज उतारने के लिए अपने भाई के हाथ में एक सोने का कड़ा था, कड़ा यानी कि ब्रेसलेट भी बोल सकते हैं बच्चों आप, एक तोले का सोना काट कर कर्ज चुकाया गया। गांधी को इस चोरी के काम से बहुत दुख हो गया। Mahatma Gandhi जी को इस चोरी के काम से बहुत दुख हो गया। उन्होंने निश्चय किया कि भविष्य में कभी चोरी नहीं करूँगा। देखो Mahatma Gandhi जी उनके भाई कर्ज किए हैं, लेकिन वो करेक्ट किए हैं, क्योंकि कर्ज करना बुरी बात है। इंसान अपने परिस्थिति परिस्थितियाँ अनुसार ही कुछ ना कुछ करता है, लेकिन वो उनको भी उनके मन में भी वो बात खटक रही थी। तब वो और एक बात अपने मन में निश्चय किए कि कभी भी वो भविष्य में चोरी नहीं करेगा। अपने भाई के हाथ के ही कड़े का ही एक सोना, एक तोला सोना काट कर वो कर्ज चुकाए थे, गलत काम तो नहीं किए थे, फिर भी उनको वो चोरी ही लग रहा था। पिता से माफ़ी मांगने की बात सोची। तब Mahatma Gandhi जी अपने पिता से माफ़ी मांगने की बात सोचते हैं, पर पिता के सामने जाने की हिम्मत न हुई। Mahatma Gandhi जी तो चोरी का काम नहीं किए थे, कर्ज ही अपने भाई का कर्ज ही चुकाए थे, फिर भी उनको वो चोरी का काम लग रहा था, इसलिए वो अपने पिता के सामने माफ़ी मांगने मा, माफ़ी मांगना चाहे, लेकिन पिता के सामने माफ़ी मांगने की उन उनकी हिम्मत न हुई। तब क्या करते हैं देखेंगे बच्चों। सारी घटना पत्र में लिखकर गांधी ने पिता से सजा मांगी। तब Mahatma Gandhi जी क्या करते हैं, सारी घटना सारी घटना पत्र में लिखकर अपने पिता के सामने पिता के सामने जाके सज़ा मांगते हैं और वो पत्र पिता को देके पिता को मेरी सज़ा क्या है करके पिता के सामने ठहरते हैं।
सारी घटना पत्र में लिखकर गांधी ने पिता से सजा मांगी। पत्र पढ़कर पिता की आंखें भर आई। अपना पुत्र यानी Mahatma Gandhi जी ये सारी बातें जब ये लिख के पत्र में जब अपने पिताजी से सज़ा मांगता है, तब पत्र पढ़कर पिता के आंखों में पानी आता है। गांधी जी ने हमेशा के लिए चोरी की आदत छोड़ दी। पिता के आंसू देखकर गांधी को विश्वास हो गया कि पिता ने मुझे क्षमा कर दिया है। गांधी जी ने हमेशा ये चोरी की आदत छोड़ दी, ऐसा वो पत्र में लिख, लिखते सो, लिखे सो देख कर पिता के आंसू, पिता के आंखों में आंसू आता है। तब पिता के आंखों में आंसू आने का देख कर Mahatma Gandhi जी को विश्वास हो गया कि पिता ने उन्हें क्षमा कर दिया है। तब अहिंसा, सत्य और धर्म के दृढ़ निश्चय ने गांधी को महात्मा बनाया। Mahatma Gandhi जी के अहिंसा, सत्य और धर्म के दृढ़ निश्चय से ही आज Mahatma Gandhi जी को महात्मा बनाया और वो आज भी हम लोगों के बीच में है। उनकी मूर्ति नहीं है, उनकी कीर्ति आज भी है और आगे ऐसे ही चलते रहेगी बच्चों। तो ये था बच्चों हमारे पाठ पाँच का फर्स्ट पार्ट। अब नेक्स्ट वीडियो में इस पाठ के प्रश्नोत्तर ओरल में मैं आपको समझाऊंगी और आपको ओरली में बोलूँगी और इसके नोट्स भी भेजती हूँ। तो ठीक है बच्चों, आपको ये पार्ट समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आया तो प्लीज़ मुझे आप पूछ सकते हैं बच्चों। ठीक है, बाय चिल्ड्रन।